बूडूनिंग बच्चों संसारपुर की इंपार्टेंट क्लास में आपका स्वागत है आज की क्लास में हम लोग शुरू करेंगे त्रिकोण मितिकर चैप्टर ठीक है इसके पहले के हमने निर्देशानिक ज्यामति समाप्त कर चुके हैं ठीक है आपने उस क्लास को देख लि हुआ है ड़िए आप जाकर देख सकते हैं ठीक है ठीजा यह इनहीं हमने त्रिकोण मितिकर इशेप्टर रखाया। उसमें सीधे होंने एक ही बार में पांच कोस्चन ले लिए ठीक है पांचों के पांचों कोस्चन 2022 में 2019, 2019 और 2019 में आए गए कोस्चन है ठीक है बेहद अच्छे कोस्चन है और बिल्लकुल छोटे कोस्चन है ठीक है देखे यहाँ पर पहला कोस्चन तो कहा गया कि यदि 3 काट A बराबर 4 तो 6 A का मान ग्यात कीजिए सिम्पल सा कोस्चन है सबसे पहले हम पहले कोस्चन को सालो करेंगे ठीक है कोस्चन नमबर वन यहाँ पर दिया गया है कि 3 काट A बराबर 4 तो यहाँ से हमें करना क्या है कि इस 3 को गुरे से भाग में भेज देंगे यानि कि काट A बराबर 4 बटे 3 अब काट थीटा बराबर होता क्या है तैन थीटा बराबर होता है लंब बटे अधार तो इसका हो जाएगा आधार बटे लंब यहाँ पर लिक देते हैं आधार और नीचे हो जाएगा लंब, ठीक है यह क्या है? आधार है और यह आपका लंब है, अब आपको एक काम करना पाईथा गोरस बना लेना है, पाईथा गोरस प्रमे का हम लोग इस्तिमाल करेंगे ठीक है, इसका हम नाम दे सकते हैं, क्या नाम देंगे देखे यहां पर A लिखा हुआ है तो लंब कौन सा पढ़ रहा है इसे लंब बनाने के लिए यहां पर हमें A रखना होगा बाकी B और C आप कहीं पर भी रख सकते हैं तो लंब हमारा कितना दिया गया है 3 दिया गया है आदार हमारा फोर दिया गया है पूचा क्या गया है पूचा गया है कि सिक A का मान ग्यात कीजिए तो सबसे पहले हमें तीनों भुजाएं पता होनी चाहिए तीनों भुजाएं पता होने कि यहां पर पाइथागोरस प्रमे लगाएंगे कारण का स्क्वेर बराबर आधार का स्क्वेर प्लस लंब का स्क्वेर अब कारण आपका कितना है A B है ठीक है यह हो जाएगा A B का स्क्वेर आधार आपका 4 है तो 4 का स्क्वेर लंब तीन है तो 3 का स्क्वेर हो जाएगा ठीक है उसके बाद इधर नोट करते हैं तो यह हुझाएगा A B इसका whole square बराबर 4 का square 16 हो جाएगा 3 के square 9 तो यहाँ से आएगा A B का whole square बराबर 25 16 25 हो जाएगा square यहाँ से अगर हम लोग हटाएंगे तो कितना आ जाएगा under root 25 ठीक है और आपको पता है कि 25 किसका वर्ग मूल है 5 का तो यहां से हमें A भी यह पता चला कि यह 5 है ठीक है पूँचा गया सिक A तो सिक A कास थीटा बराबर आधार बटे कड़ तो यह कास का ज़स्ट उल्टा है तो हो जाएगा कण बटे आधार तो कड़ हो जाएगा 5 और आधार हो जाएगा 4 यही हो जाएगा आपका अंसर ठीक है तो पहला कोस्चन तो आपका साल हुआ पहला कोस्चन आपका साल हुआ अब दूसरे की बारी तो चलिए यहां से हम लोग दूसरे कोस्चन को साल करेंगे ठीक है ये होगा आपका question number 2 तो question number 2 में क्या लिखा गया है लिखा गया sec theta sec theta बराबर 2 तो यहाँ पर theta की value पूछी गई है विल्कुल simple सा question है आपको मान याद होने चाहिए ठीक है आपको इनके मान याद होने चाहिए तो ये आपका हो जाएगा sec theta बराबर अब sec theta की रूप में किस का मान है कितने का मान है देखिए cast theta का मान होता है cast 30 का मान कितना होता है under root 3 बटे 2 लेकिन हमें चाहिए कितना 2 क्योंड तो देखिए यहाँ आपको लिख देते हैं cast 60 का मान होता है एक बटे 2 जश्ट इसी तरह अगर व्यूत करें उल्टा कहने तो ये बन जाएगा क्या 660 और 660 का मान कितना निकल के आएगा 2 निकल के आएगा ठीक है तो यहाँ पर हम इसी को लिखेंगे 2 की जगा पर 660 तो 6 से से कट जाएगा ठीटा की वेल्यू निकल के आगई 60 दूसरा कोस्चन आपका सालो विल्कुल छोटा सा कोस्चन तरह देखिए ठीक है उसके बाद तीसरे कोस्चन की बारी आती है कोस्चन नमबर 3 इसे सालो करते हैं ठीक है तो इसने कहा गया 2 कास 2 कास 3 थीटा बराबर एक 2 यहाँ पर भी थीटा की वेल्यू पूची गई तो यह कोस्चन भी देखिए सिम्पल सा कोस्चन है यह गुणे से भाग में आ जाएगा तो यह हुजाएगा कास 3 थीटा बराबर एक बटे दो तो कास 3 थीटा बराबर एक बिटे दो देखे किस के बाराबर है कास साथ के बाराबर तो कास कर जाएगा और यह हो जाएगा थ्री थीटा बाराबर साथ इसे काटेंगे तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी वीशन्स देखिए यह पिल्कुल छोटा सा कोस्चन था ठीक है उसके बाद आ जाते हैं चौथे नमबर में कोस्चन नमबर चार कोस्चन चार देखते हैं यह भी बहतरीन कोस्चन है अधिक तक पूँच्छा जाने वाला कोस्चन है तो यहाँ पर लिखा है टू टैन तीस बटे वन प्लस टैन स्क्वाइर तीस कितना टैन स्क्वाइर तीस इसकी वैल्यू पूँची गई है ठीक है और आपको पता होना चाहिए कि टैन तीस की वैल्यू कितनी होती है टैन तीस की वैल्यू हो जाती है एक बटे अंडरोड तीन और वन प्लस एक बटे अंडरोड 3 का होली स्क्वेर ठीक है अब इसको हम लोग आराम से सालो करेंगे तो ये हो जाएगा 2 बटे अंडरोड 3 और 1 प्लस 1 बटे कितना हो जाएगा 3 क्योंकि आप 1 बटे बटे 3 का स्क्वेर करेंगे ठीक है तो यहाँ से भामें क्या प्राफ्त होगा यहाँ से हमें प्राफ्त होगा 2 बटे अंडा रूड 3 यहाँ पर LCM लेएगे तो LCM आ जाएगा 3 और 3 एक अनम 3 एक 4 यानि 4 बटे 3 तो बीच का गुणा बीच में करेंगे उपर का गुणा नीचे करेंगे तो ये हो जाएगा कितना दो गुड़े तीन और चार गुड़े अंडर रूड तीन तो दो एक अन्नम दो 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 नी चार ये रूड से यहाँ पर आएगा तो रूड आ जाएगा तो यहां से क्या प्राफ्थ हुआ यहां से प्राफ्थ हुआ अंडर रोड तीन बटे दो यह हो जाएगा आपका answer लास्ट कोस्चन आपका पाचवा नमबर बचता है तो कोस्चन नमबर पाँच यही बेहत छोटा कोस्चन है तो यहां पर लिखा 9 सेक स्क्वाइर थीटा माइनस 9 टान स्क्वाइर थीटा बिल्कुल छोटा सा कोस्चन है यहां पर देखें 9 आपका कामन मिल रहा है यह 9 आपका कामन हो जाएगा तो यह हो जाएगा सेक स्क्वाइर थीटा माइनस 10 square theta तो 9 अब देखिए इसकी जो value होती है वो एक के बराबर होती है ठीक है किसके बराबर एक के बराबर आपने इसको आपने पढ़ा होगा कि 1 plus 10 square theta बराबर 2 square theta और अगर निकालेंगे 2 square theta minus 10 square theta बराबर तो एक निकल के आएगा ठीक है और इसका हम लोग गुणा करेंगे तो 9 एक नम 9 ये हो जाएगा आपका answer ठीक है तो वासा करते हैं कि question number 1 से लगा कर question number 5 तक आपको पूरी तरह से question समाज में आया होगे ठीक है और जो question ना समाज में आया हो उसका question number आप comments बाक्स में जरूर टाइप कीजिएगा ठीक है चलिए अगले question क्यूर हम लोग बढ़ेंगे ठीक है इसके आगे question देखेंगे आईए बच्चियों अब हम लोग question number 6 से question number 10 तक देखेंगे ठीक है ये सारे question देखेंगे 2022, 2020, 2020 2022, 2019 में आईवे question है ठीक है सबसे पहले बढ़ेंगे question number 6 को सालू करेंगे ठीक है question number 6 बिल्कुल छोटे और आसान question है ये ठीक है इसमें देखेंगे कहा गया है कि यदि cast theta बराबर sin theta तो theta का मान गया थी दिये यहाँ पर लिख लेंगे यदि theta का मान पहुचा गया है ठीक है बेहद आसान question है देखेंगे यहाँ पर करेंगे क्या इसे हम लिखेंगे cast theta बराबर sin theta देखेंगे हमेशा गुणे में एक तो रहता ही है यह गुणे से भाग में चलाएगा यानि cast theta बटे sin theta बराबर क्या बच गया है एक और cast बटे sin जो होता हूँ किसके बराबर होता है वो होता है card theta के बराबर में एक अब यहाँ पर हमें क्या करना है card theta sorry cast लिख गया क्या लिखना था card और card के पदमी एक कितने कमाट है यह card 45 कमान है कितने का card 45 तब card से card कर जाएगा theta की value 45 अंसर आ जाएगे यह हो गया आपका question number 6 का answer ठीक है उसके बाद आगे हम लोग देखेंगे तो चलिए आगे देखेंगे तो यहाँ पर सालो करेंगे question number 7 यह हो जाएगे question number 7 ठीक है यहाँ पर देखें क्या दिया गया 1 minus 10 square theta बटी 1 plus 10 square theta का मान ग्याद कीजिए यह भी आसान question है 1 minus क्या है minus है तो 1 minus 10 square 45 बटी 1 plus 10 square 45 इसका मान पूचा गया है ठीक है आपको 10 45 का मान दो पता ही है तो यहाँ पर सालो करेंगे तो यह आ जाएगा 1 minus 10 45 का मान एक उसका है square और 1 plus 10 45 का मान एक तो इसका भी square हो जाएगा यानि 1 minus 1 का square करेंगे एक ही आएगा और 1 plus 1 यह एक से एक कड़ जाएगा आ जाएगा 0 बटे 2 0 बटे 2 मतलब 0 ठीक है यह हो जाएगा आपका question number 6 का 7 का answer ठीक है उसके बाद हम लोग देखते है question number 8 ठीक है question number काउंसर question number 8 देखते हैं तो देखी 8 मारे मतले क्या कहा गया sin square 6 minus sin square 6 come on sorry sin square 6 minus sin square 30 का मान पहुचा गया है ठीक है इसे हम नोट कर लेंगे sin square 60 minus sin square 30 इसका मान हम से पुचा गया है तो sin 60 का मान पता होना चाहिए sin 60 का मान होता under root 3 बटे 2 उसका कर देंगे हम क्या whole square ठीक है उसके बाद दिया गया है sin 30 sin 30 का मान होता है एक बटे 2 इसका भी square कर देंगे ठीक है अब देखिए इसका हम whole square खोलेंगे तो यहाँ पर कितना आ जाएगा root 3 का square करेंगे तो आएगा 3 2 का square करेंगे तो 4 आएगा minus 1 का square 1 2 का square 4 ठीक है तो दोनों देखिए same के लसिया मान तो आ जाएगा यहाँ पर 4 और उपर हो जाएगा 3 minus 1 तो 3 में से 1 जाएगा तो आ जाएगा 2 बटे 4 तो 2 एक अन्नम 2 2 दो नी चार तो आएगा 1 बटे 2 यह हो जाएगा आपका answer question number 8 का अब नौ देखिए यहाँ से question number 9 ठीक है तो यह कितना लिखा गया है cos square cos square sorry theta बराबर 1 बटे 2 तो पूछा गया है sin square theta की value क्या होगी बेहद आसान question है देखिए यहाँ पर हम cos square को क्या लिख सकते हैं 1 minus sin square theta किसको cos square theta बराबर क्या दा 1 minus cos square theta बराबर क्या दा 1 minus sin square theta कितना है 1 बटे 2 ठीक है अब क्या करेंगे यह minus यह one को धन से रण में ले जाएंगे तो यहाँ से आ जाएगा minus sin square theta बराबर 1 बटे 2 minus 1 अब यहाँ पर हम लोग LCM ले लेंगे ठीक है जब LCM लेंगे तो देखिए यहाँ पर कितना आ जाएगा 2 एक अनम 2 में से एक जाएगा तो आ जाएगा minus का minus से minus कर जाएगा और पूंचा गया था कि sin square theta का मान कितना आएगा तो आ जाएगा 1 बटे 2 यह हो जाएगा आपका question number now का answer अब देख लेते हैं 10 को यहाँ से ठीक है question number 10 तो question number 10 में कहा गया यदि 10 2 A बराबर काट A minus 18 है जहां 2 A noon कोड है तो A का मान गया यह NCRT question तो जरूर निस में आया हुआ है ठीक है तो देखिए एक बात समझ लेजिए 1090 माइनस थीटा तो बराबर क्या होता है काट थीटा ठीक यहाँ हम लिखे काट 90 माइनस थीटा तो क्या को ज़्यादा है 10 थीटा यह आपस में क्या होते है बराबर ठीक है तो चलिए पहले question को लिख रहेते हैं फिर आपको समझाते हैं यहाँ पर क्या लिखा गया है 10 2a लिखेंगे 10 2a बराबर काट a माइनस 18 तो यहाँ पर a पूंचा गया है ठीक है अब देखिए यह पूरा थीटा है देखें 10 90 माइनस थीटा बराबर क्या होता है काट थीटा या काट 90 माइनस थीटा बराबर क्या है तो 10 थीटा तो क्या 10 थीटा की जगा पर काट 90 माइनस थीटा ने लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं तो 10 ये आपका पूरा क्या एक प्रकास थीटा है तो हम लिख सकते हैं काट 90 माइनस थीटा यानि 2A और बराबर में क्या है काट A माइनस 18 तो काट से काट तो कड जाएगा ठीक है उसके बद आ जाएगा 90 माइनस 2A बराबर A माइनस 18 गिन्ती को एक तरफ कर लेंगे और A वाले को एक तरफ कर लेंगे तो धन्सेड में चला जाएगा तो माइनस का 2A धन्सेड में आ जाएगा बराबर माइनस का 18 और माइनस का 90 हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस का 3A बराबर इसे आप जोड़िए तो 90, 10, 100, 100 यानि 108 माइनस का 108 इसे माइनस से माइनस काड़ देंगे 3, 19, 3, 3, 9, 1 पढ़ जाएगा और 36, 18 तो यहां से यह बराबर निकल के आज़ा 36 अंस यह हो जाएगा आपका question number 10 का answer ठीक तो question number 6 से question number 10 तक भी आपको पूरी तरह से 100% समझ में आये होगे ठीक है और अगर पूरी तरह से समझ में आये हो तो all clear comment से टैप कर दें ठीक है बत्चों चलिए हम लोग आगे question देखेंगे ठीक है question number 10 से आगे के अब हम लोग question number 11 से question number 15 तके सालू करेंगे ठीक है तो देखिए यहाँ पर question number 11 में कहा गया है कि कास 18 बटे साइन 72 का मान गया थी जी देखिए यह question 2019 और 2022 में आया हुआ है और इसी आटिक question है ठीक है इसी तरह जो question number 12 है यह 2020 और 22 में आया हुआ है तेरा भी 2020 और 22 में आया हुआ है question number 14 2022 में और 15 नमबर 2022 में यह भी आया हुआ है बेतरीन question है आसान है ठीक है तो देखिए सबसे पहले हम question number 11 को सालू करेंगे ठीक है question number 11 तो यहाँ पर केवल कहा गया है कि कास 18 बटे साइन 72 की value गयात करना है सबसे आसान question यह होते है आपको या तो उपरवल चेंज करना है या तो नीचे वाला कोई एक चेंज करना है अब कैसे चेंज करेंगे देखिए कास 18 लिखा है 90 से कितना घटा दें कि 18 आजाए जो नीचे वाली value होती है उसी को आप घटा दीजिए अठारा आजाएगे देखिए 90 से बहत्तर घटा यह अठारा आएगा नीचे वाली को वैसे का वैसा ही लिखा रहने देना है अब आपको पता है कि कास 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा थीटा के रूप में क्या है 72 और बटे साइन 72 साइन 72 अंस कर जाएगा कितना आजाएगा एक ठीक है उसके बाद फिर आजाता है question number 11, 12 ठीक है question number 11 तो हो चुक है question number 12 यह कहा गया कि 10 30 into sin 38 minus स्वरी यहाँ पर 10 अच्छे हम नीचे वाला नोट कर लिए नीचे वाला हमने नोट कर लिए ठीक है यह नीचे वाला हमने नोट करना था question number 12 में देखना था 10 30 into 80 60 plus 10 60 into 6 30 अंस इसका मान हमें ग्याद करना है अब देखिए मान ग्याद करने के लिए सबसे पहले इसके value आपको पता होने चाहिए इसके मान आपको याद होने चाहिए ठीक है तो 10 30 कमान देखिए होता है कितना 1 बटे under root 3 गुडे 80 60 90 60 का याद है तो 80 60 का राम से निकाल सकते है 90 60 कमान होता under root 3 बटे 2 तो इसका हो जाएगा 2 बटे under root 3 10 60 10 60 कमान होता है under root 3 set 30 cast 30 कमान 1 बटे 2 cast 30 कमान होता है कितना under root 3 बटे 2 तिसका हो जाएगा 2 बटे under root 3 यह होता है ठीक है चलिए इसको लोग सालू करेंगे तो यह तो हो जाएगा 2 बटे root 3 का root 3 दो गुड़ा करेंगे 3 आएगा प्लस root 3 से root 3 खटेंगे किवल बच जाएगा 2 अब यहाँ पर हम L-C-M ले लेंगे L-C-M आएगा 3 तो यह हो जाएगा 2 plus 3 दो नी 6 तो 6 और 2 8 बटे 3 यह हो जाएगा पर question number 12 ठीक है चलिए आगे हम लोग देखेंगे तो उसके बाद हम साख काउन सा question सालू करेंगे question number 12 के बाद question number 13 सालू करेंगे ठीक है तो यह हो जाएगा question number 13 question number 13 क्या लिखा गया है sin 52 sin 38 चलिए इसको लिखेंगे sin 52 sin 52 sin 38 minus कास 52 कास 52 कास 38 क्या हो जाएगा कास 38 इसका मान पूंचा गया है अब देखिए हमें क्या करना है इन्हें चेंज करना है ठीक है कैसे चेंज करेंगे तो इसे हम लिखेंगे sin 38 को लिखेंगे 90 से अगर हम 52 घटा देते हैं तो 38 जाएगा ठीक है उसके बाद इसको हम वैसे का वैसा रहने देंगे कास 52 का कास भावन ही रहेगा इसको हम लिखेंगे कास 90 से अगर हम 52 घटा देते हैं तो 39 जाएगा ठीक है उसके बाद ये हो जाएगे कितना sin 52 इंटू इसे हम लिख सकते है sin 90 मैनस थीटा तो हो जाएगे कास थीटा कास भावन इंटू sin 90 मैनस थीटा कास 90 मैनस थीटा तो हो जाएगा sin 52 ठीक है अब देखिए ये आपस में कट रहे है कैसे कट रहे है क्योंकि ये गुड़े में है ठीक है कास भावन यहापर भी कास भावन sin भावन यहापर भी sin भावन जीरो पराप्त हुआ चलिए अब हम लोग कोस्चन नंबर 14 को साल करेंगे ठीक है कोस्चन नंबर 14 देखिए क्या लिखा ये भी बेहद आसान कोस्चन है इसको हम कैसे करेंगे देखिए ये हो जाएगा कास स्क्वाईर सरसट अंस माइनस साइन स्क्वाईर तेईस अंस की वैल्यू पूछा गया है ठीक है इसको देखिए आप किसी एक को चेंग कर लिए चाहिए इसको चेंग कर लिए हम इसे को चेंग कर देते है कास यहाँ पर कास स्क्वाईर ठीक है 90 से हम कितना घटे सरसटा जाए घटा देंगे तो तेईस घटा देंगे सरसटा जाएगा और माइनस का साइन स्क्वाईर तेईस तो यह हो जाएगा 90 माइनस थीटा तो हो जाएगा साइन थीटा स्क्वाईर लगा आपने स्क्वाईर लगा दिया तो यह हो जाएगा 23 और माइनस का साइन स्क्वार 23 तो माइनस प्लस दोनों के दोनों कट जाएंगे यह आजाएगा आपका 0 ठीक है उसके बाद हम question number 15 को देखेंगे क्योंकि question number 14 आपका हो गया तो यह हो जाएगा question number 15 तो 15 में देखें क्या लिखा है कास 15 प्लस कास 75 कास 15 प्लस कास 75 बटी साइन 15 साइन 15 प्लस साइन 75 अब यह बेहद आसान question है इसको आप कैसे करना है उपर वाले में से किसी एक को चेंज करना नीची वाले में से किसी एक को चेंज करना है ठीक है चलिए इसको हम चेंज करेंगे तो कास 90 से कितना घटा दे कि 15 पंदरा आ जाए तो 75 घटा देंगे 15 आ जाएगा प्लस यहाँ पर हो जाएगा कास 75 ठीक है उसके बाद अब इसी को में change कर देना है ठीक है तो sine 90 से कितना घटा दें की 15 आ जाए वो हो जाएगा 75 प्लस sine 75 ठीक है अब आपको पता है कास 90 माइनस थीटा हो जाता है साइन थीटा यानि साइन 75 प्लस कास 75 बटी अब यहां पर देखिए हमें आच यहां पर सिद्ध करना है ठीक है सिद्ध करना है कि हमें यहां पर एक लाना है तो साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा कास 75 पहले हम इसे लिख रहा है ठीक है साइन 75 धन में लिख सकते है प्लस साइन 90 माइनस थीटा हो जाएगा कास 75 तो यह पूरा बटे में यह बटे में कट जाएगा कितना आ जाएगा एक तो यह क्या हो गया सिद्ध हुआ सिद्ध हुआ ठीक है तो आसा करते हैं कि बच्चों कोस्चन नंबर एक से कोस्चन नंबर 15 तक की विल्कुल छोटे-छोटे कोस्चन और आसान कोस्चन थे ठीक है ऐसे कोस्चन आपको कोस्चन नंबर एक और दो में भी देखने के मिलेंगे ठीक है कितने नंबर के आते हैं एक याद दो नंबर के आते हैं ठीक है तो चलिए हम आची क्लास को यहीं पर समाप्त करेंगे ठीक है पिर कल मिलेंगे इसी समय पर ठीक है और इसी क्लास के साथ क्योंकि अभी बहुत से सारे कोस्चन है जो आपके मोस् बादें ठीक है इन कोस्टन बैंकों को साल्व करके आप अच्छे से अच्छे नंबर अर्जित कर सकते हैं चलिए हम आग आपसे फिर एक कुजारिस करते हैं कि अगर आप हमारे वीडियो पर नए हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को जरू सब्क्राइब करें ठीक है वीडियो देखने के लिए धन्यमाद बच्चों जय हिंद